Hello guys, welcome back to micro classes. हमारी BEd की रेगुलर क्लासेस चल रही है जिसमें आज हम डिफरेंसेस देखने वाले हैं। काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं आपकी BEd में जब आप पढ़ाते हैं, जब BEd में प्रैक्टिस के लिए पढ़ाते हैं, उसके अलावा अगर आप कहीं बाहर स्कूल या कॉलेज में जाकर पढ़ाते हैं, काफ़ी सारी चीज़ों को आपको फॉलो करना होता है BEd में। आपका Approach हो गया, टीचिंग मेथड्स हो गए, स्ट्रेटेजी हो गई, टीचिंग मैगजीम्स होते हैं आपके, टेक्निक्स होती हैं, टैक्टिक्स होती हैं, इन सारी चीज़ को आप फॉलो करते हैं पढ़ाते टाइम। इन सब में क्या डिफरेंस होता है, पहली बात तो ये आपको पता होना चाहिए। दूसरी बात, ये आपके पेपर में आता है BEd में, शॉर्ट क्वेश्चन के रूप में आपको मिल जाएगा। कोई भी दो चीज़ या तीन चीज़ दे देंगे आपको कि इनमें डिफरेंस बताओ क्या होता है। आज की वीडियो में हम इन सब में ही डिफरेंस देखने वाले हैं, मेन डिफरेंस इनमें क्या होता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं आपके Approach की, दृष्टिकोण। अगर आप Approach की हिंदी देखें तो हमारी हो जाती है दृष्टिकोण। Approach का मतलब होता है आपका विचार। अगर आप कोई काम करना चाहते हैं, उस काम को करने के लिए आपकी क्या सोच है, कैसा आप चाहते हैं, कैसे मैं इस काम को करूंगा, वो हो जाता है आपका Approach. जैसे कोई बच्चा मिट्टी खाता है तो हमारी एक Approach हो सकती है कि इसे मिट्टी के पास ही मत ले जाओ, फर्श पर रखो, हमेशा बेड पर रखो। एक Approach ये हो सकती है। दूसरी Approach ये हो सकती है, अगर ये मिट्टी खाएगा तो हम इसे पीटेंगे, ये भी हमारी एक Approach हो सकती है। मतलब हमारा विचार जिससे जो हम काम करना चाहते हैं या जो हम चाहते हैं वह हो जाए, उसके लिए हमारा एक विचार, जो विचार हम सोचते हैं वह हो जाता है हमारा Approach. अब अगर हम इंग्लिश पढ़ाना चाहते हैं बच्चों को तो हमारी एक Approach हो जाती है नेचुरल Approach. इसका मतलब है अगर हम बच्चे को ऐसे माहौल में रख देंगे जहां पर सब इंग्लिश बोलते हैं तो वो भी इंग्लिश बोलने लगेगा। ये बस एक हमारी Approach है, एक निर्धारित तरीका नहीं है, हमारी सोच है ऐसी कि वह इंग्लिश बोलने लगेगा। उसके सामने क्या क्या रास्ते आएंगे इंग्लिश बोलने के, क्या क्या समस्याएं आएंगी इंग्लिश बोलते टाइम, जब दूसरे इंग्लिश बोलेंगे क्या वह समझेगा या नहीं, उसके बारे में हम कुछ नहीं बात कर रहे। बस हमारा एक आइडिया है कि अगर हम उसे ऐसी जगह पर रख देंगे जहां सब इंग्लिश बोलते हैं तो वह इंग्लिश बोलने लगेगा। दूसरा आइडिया हम दे सकते हैं स्ट्रक्चरल Approach. अब इंग्लिश में 200-300 कितने भी स्ट्रक्चर्स हैं हमारी, जितने भी सेंटेंस है, अगर हम जो सेंटेंस की स्ट्रक्चर्स हैं, can, could, may, might, will, shall, should, जितने भी सेंटेंसेस की स्ट्रक्चर्स हैं, अगर हम सारी स्ट्रक्चर उस बच्चे को बता दें, समझा दें तो वह इंग्लिश बोलने लगेगा। अगर कोई दूसरा इंग्लिश बोल रहा है उसके सामने सेंटेंस में ही तो बोलेगा। अब उस सेंटेंस की स्ट्रक्चर उस बंदे को आती है तो वह समझ जाएगा। अब ये एक हमारी सोच है, अगर हम ऐसा चाहते हैं तो ऐसे भी इंग्लिश सिखा सकते हैं। तीसरी हमारी सोच है सिचुएशनल Approach.
घर में कैसी इंग्लिश बोली जाती है, विद्यालय में, आपकी लाइब्रेरी में, मंदिर में, इसके अलावा खेल के मैदान में, अलग अलग जगह पर जो भी इंग्लिश बोली जाती है वह इंग्लिश बच्चों को बता दी जाए। यहाँ पर ये सेंटेंस ज़्यादातर बोले जाते हैं। अगर वह ज़्यादातर बोले जाने वाले सेंटेंस पढ़ लेगा, समझ लेगा, सीख लेगा तो वह जनरल इंग्लिश बोल पाएगा। कुछ चीज़ें वह नहीं सीखेगा, वह धीरे धीरे सीखता रहेगा। एक हमारी यह अप्रोच हो जाती है। सिर्फ हमारी एक सोच है कि यह काम हम ऐसे करेंगे या ऐसे हो सकता है, कोई निर्धारित तरीका नहीं है। हमारा एक विचार है, सोच है, हमारा दृष्टिकोण है कि यह काम ऐसे हो जाएगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं हम शिक्षण विधियों की। अब शिक्षण विधियां मतलब एक निर्धारित तरीका। अप्रोच का हमारा कोई फिक्स पैटर्न नहीं होता, तरीका नहीं होता, पहले ये स्टेप करना है, फिर ये स्टेप करना है, फिर ये स्टेप करना है। लेकिन शिक्षण विधि का एक निर्धारित तरीका होता है। जब हम अप्रोच डिसाइड कर लेते हैं ना कि इस बच्चे को हम इस तरीके से पढ़ाएंगे, ये हमारी अप्रोच है, उन अप्रोच को पूरा करने के लिए हम शिक्षण विधि का प्रयोग करते हैं। अब शिक्षण विधि मान लीजिए हमारी एक शिक्षण विधि है लेक्चर मेथड। अप्रोच में तो हमारा कोई निर्धारित तरीका नहीं था स्टेप बाय स्टेप, लेकिन एक लेक्चर मेथड हमारा व्याख्यान विधि है, शिक्षण विधि है, इसका हमारा निर्धारित तरीका है। बच्चे बैठे रहेंगे, मैं खड़ा होकर बच्चों को पढ़ाऊंगा, समझाऊंगा, हर चीज़ की व्याख्या करूंगा, बच्चों से क्वेश्चन आंसर करूंगा, मुझे क्वेश्चन आंसर भी करने हैं, एक ये भी स्टेप है, बोर्ड पर भी लिखना है। कोई चीज़ बच्चे नहीं समझते, कहते हैं कि ये डाउट है सर हमारा, उसे मुझे क्लियर भी करना है, बीच में कहीं मैं बुक की हेल्प भी ले सकता हूँ। इस तरीके से जो स्टेप्स होते हैं, निर्धारित तरीका उस काम को करने का, वो हो जाता है आपका शिक्षण विधि। लेकिन सिर्फ एक सोच कि हाँ हम ऐसे कर सकते हैं इस काम को, वो हो जाता है आपका अप्रोच। अब ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड है, इससे ही आप इंग्लिश सीखे होंगे अब तक। इसमें आपको पहले ग्रामर पढ़ाई जाती है, सबसे पहले आपको लेटर पढ़ाए जाएंगे, टोटल मिला के अल्फ़ाबेट हो जाता है आपका। फिर आपको वाउल कॉन्सोनेंट पढ़ाए जाएंगे, उसके बाद आपको वर्ड पढ़ाया जाएगा, सेंटेंस, फिर आपको सेंटेंस मिलाकर पैराग्राफ या पोएम, पोएट्री, लिटरेचर जो भी पढ़ाया जाएगा। एक तरीका है, ऐसा नहीं सीधा पहले दिन ही आपको लिटरेचर दे देंगे, में वर्ड लेटर नहीं पढ़ाएंगे। तो एक तरीका किसी काम को करने का, वो आपका हो जाता है मेथड। जनरल आइडिया, जनरल सोच हमारी है, वह हो जाता है आपका दृष्टिकोण। अब बात कर लेते हैं आपकी प्रविधि की। अब आप पढ़ा रहे हैं बच्चों को, किसी मेथड से पढ़ा रहे हैं, कोई भी काम आप क्लास में कर रहे हैं, अब आप अपने तरीके से कुछ ऐसा नया कर दें उस चीज़ में पढ़ाते टाइम में, या बच्चों को कोई डाउट आ रहा है, कोई चीज़ आपको समझाने में दिक्कत आ रही है, आप कुछ नया सा कर दें अपने तरीके से, अपने एक्सपीरियंस से कुछ ऐसी चीज़ कर दें जिससे बच्चे समझ जाएं, आपका जो शिक्षा का उद्देश्य है वह प्राप्त हो जाए। कुछ भी आप कुछ भी कर सकते हैं आपकी क्लास में, कुछ नया सा। आप कोई बात बच्चों को बता रहे हैं, वह बच्चे नहीं समझ पा रहे, आपने क्या किया, पहली लाइन के 3 बच्चे खड़े करके उन्हें एक उदाहरण देकर, उनके ऊपर एक उदाहरण सा देकर उन्हें समझा दिया, बच्चों को भी समझ गए। कोई बात आप समझाने की कोशिश कर रहे हैं, बच्चे नहीं समझ पा रहे हैं, वही बात आपने बैठकर बताई, बच्चे समझ गए। आपने क्या किया, एक टेक्निक का प्रयोग कर लिया अपने बैठने वाली का। जनरल आपने बस बैठकर उसको बता दिया, लेकिन बच्चे समझ गए। कुछ भी ऐसा काम आप क्लास में कर रहे हैं जिससे जो आप प्राप्त करना चाहते हैं, जो चीज़ दूसरों को बच्चों को बताना चाहते हैं, वह आसानी से आप बता दें। किसी काम को करने में आपको दिक्कत आ रही है, कुछ आपने अपने एक्सपीरियंस से कुछ ऐसा हल्का सा कर दिया जिससे बच्चे उसे समझ पाए बात को, वह हो जाता है आपका टेक्निक, जिसे आप प्रविधि या तकनीक कह देते हैं। एक टेक्निक सबसे इंपॉर्टेंट होती है सैंडविच टेक्निक। इसमें क्या करते हैं, आप जो इनपुट देते हैं वह इनपुट भी आपका जो फिक्स है वह रहता है और आउटपुट भी आपका जो फिक्स है वही रहता है, लेकिन बीच में आप कुछ हल्का सा अलग कर देते हैं। अगर मुझे इंग्लिश सिखानी है तो मैं इंग्लिश में ही बोल रहा हूँ और इंग्लिश ही सिखा रहा हूँ, और जब फाइनल रिजल्ट आएगा तो बच्चे भी इंग्लिश ही सीखेंगे और इंग्लिश में ही बोलेंगे, लेकिन बीच में हमने कुछ ना कुछ गड़बड़ घोटाला किया होगा, हिंदी की भी कुछ बात बताई होगी, हिंदी के द्वारा कुछ चीज़ मैंने बच्चों को समझा दी होगी जिससे कि बच्चे जल्दी समझ जाएं, तो वो जो बीच में गड़बड़ घोटाला हुआ वह हो जाती है हमारी सैंडविच टेक्निक। अब बात कर लेते हैं आपके टैक्टिक। टेक्निक्स एंड टैक्टिक्स आपकी हमेशा एक साथ चलती हैं। टीचिंग टैक्टिक्स भी होती हैं, शिक्षण युक्तियां जिन्हें आप कह देते हैं। टीचिंग मेथड में आपको समझाने में कुछ दिक्कत आती है, आप टेक्निक का प्रयोग करते हैं। जब टेक्निक में भी आपको कुछ प्रॉब्लम आने लगे या आपको लगने लगे कि इस टेक्निक को मुझे और अच्छे से करना है, टेक्निक में सुधार करने के लिए, उसके लिए आप टैक्टिक्स का यूज करते हैं। टीचिंग मेथड आपका बड़ा होता है, टीचिंग मेथड में सुधार के लिए आप टेक्निक का प्रयोग करेंगे। टीचिंग मेथड से थोड़ा छोटी हो जाती है टेक्निक, लेकिन टैक्टिक टेक्निक से भी छोटी होती है। यह एक छोटी सी चीज़ होती है जिसके द्वारा आपके शिक्षण में सुधार आता है, इंजॉयमेंट आता है, बच्चे इंजॉय करके पढ़ लेते हैं। थोड़ा सा आप बात कर रहे हैं, बात करने का आपने हल्का सा तरीका बदल दिया, वो आप बच्चे अच्छे से पढ़ने लगे उसे। ये छोटा, ये इससे बड़ा और ये इससे भी बड़ा। एक उदाहरण देता हूं मैं आपको। आपके बच्चे वैसे तो इंटेलिजेंट हैं लेकिन पेपर में नर्वस हो जाते हैं, जो क्वेश्चन लिखना होता है उन्हें उस तरीके से वे नहीं लिख पाते। ये समस्या आपके सामने आई। अब एक टीचर ने क्या किया, एक टेक्निक का प्रयोग किया कि मैं 10 मिनट रोज पेपर के बारे में बच्चों को बताऊंगा, पेपर के बारे में कुछ भी बताना है मुझे, मैं बताऊंगा, ये मेरी टेक्निक है। लेकिन आपने क्या किया, दूसरी टेक्निक का प्रयोग किया, मैं हर तीसरे दिन या हर हफ्ते बच्चों से टेस्ट लेऊंगा, जिस तरह पेपर में होता है पूरा उसी तरीके का टेस्ट लेऊंगा क्लास में बैठाकर। ये आपने टेक्निक यूज कर ली, आपको लग रहा है आपकी टेक्निक सही है, प्रभावी है, लेकिन इस टेक्निक को और प्रभावी बनाने के लिए आपने एक टैक्टिक का प्रयोग किया, बच्चों को क्लासरूम से बाहर बैठा दिया, ग्राउंड में दूर दूर बैठा दिया, धूप में बैठा दिया।
अब ज़्यादा संघर्ष करना पड़ रहा है उन्हें, ज़्यादा परेशानियां झेलनी पड़ रही हैं। टेक्निक हो गई थी, आपने नया सा प्रयोग किया उस चीज़ को समझाने के लिए, रोज़ टेस्ट लेंगे भाई हम तो हर हफ्ते टेस्ट लेंगे, उस चीज़ को अच्छा बनाने के लिए आपने एक टैक्टिक का प्रयोग कर लिया, उन्हें बाहर बैठा दिया। अब बाहर ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ रहा है उन्हें उसी काम को करने के लिए, दूसरों से पूछ नहीं पा रहे हैं, दूसरों से पूछकर उत्तर लिख लेते थे क्लास में, वहाँ पर उन्हें खुद लिखने पड़ रहे हैं। ऐसा ही माहौल उन्हें पेपर में मिलेगा, दूसरों से पूछकर नहीं लिख सकते में, लेकिन पेपर में उनके ऊपर धूप नहीं रहेगी, फैन रहेगा, जिससे थोड़ा अच्छा महसूस करेंगे वे। अब ये हमारा तरीका है, हमारी सोच है उस चीज़ को बच्चों में ढालने का, बेहतर बनाने का। अब आप समझ पाए होंगे मेथड, टेक्निक, टैक्टिक्स क्या होते हैं। मेथड्स को अच्छा बनाने के लिए आप टेक्निक का प्रयोग करते हैं, टेक्निक को भी थोड़ा सा अच्छा बनाने के लिए आप टैक्टिक्स का प्रयोग करते हैं। उसके बाद आ जाता है आपका टीचिंग मैक्सिम्स, शिक्षण सूत्र। अब कुछ भी चीज़ आप क्लास में पढ़ा रहे हैं, आपके पास Syllabus होता है, Syllabus समझ सकते हैं आप, कंटेंट समझ सकते हैं, ये चीज़ें जो आपको पढ़ानी है बच्चों को, उन्हें आप कैसे बच्चों के सामने रखेंगे। सबका अपना अलग तरीका होता है, कोई भी तरीका आप चूज कर सकते हैं। जैसे पहले मैं बच्चों को इजी चीज़ पढ़ाऊंगा, उसके बाद मैं बच्चों को कठिन चीज़ पढ़ाऊंगा, इजी टू कॉम्प्लेक्स रखूंगा मैं अपनी चीज़ों को, आगे पीछे कैसे रखूंगा मैं अपनी चीज़ों को। पहले आसान आसान सी चीज़ मैं बच्चों को पढ़ाऊंगा जिससे बच्चों का मन लग जाए क्लास में, और बाद में मैं कठिन चीज़ पढ़ाऊंगा। ये मेरा सोच है, ये मेरी सोच है। इसके अलावा आप कॉम्प्लेक्स टू इजी भी कर सकते हैं। जब बच्चे क्लास में आते हैं तो उनका दिमाग ताज़ा होता है, उस ताज़े दिमाग में मैं कठिन चीज़ें बच्चों को जल्दी बताऊंगा। अब क्लास के जब लास्ट में बच्चे डल हो जाते हैं, उनका दिमाग पूरी तरीके से काम नहीं कर पाता क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें में सीख चुके होते हैं, थक जाते हैं। जब मैं थक जाएंगे तब मैं बच्चों को आसान चीज़ें बताऊंगा। ये मेरा सोच है, ये मेरे विचार है, जैसा आप चाहें ऐसा कर सकते हैं। जो आपका कंटेंट है उसे आप कैसे मैनेज करते हैं, आगे पीछे कैसे लगाते हैं, उसे कहते हैं शिक्षण सूत्र, टीचिंग मैगजीन। पहले मैं ये चीज़ बताऊंगा जो बच्चे देख चुके हैं, जिन्हें जानते हैं, जिन्हें देख सकते हैं, क्योंकि मैं समझेंगे आसान तरीके से। बाद में मैं वे चीज़ बताऊंगा जो बच्चों को दिखाई नहीं देती या बच्चों के पास नहीं है, जो बच्चे देख नहीं सकते। पहले मैं किसी चीज़ के छोटे छोटे हिस्से बताऊंगा, बाद में उस चीज़ को पूरा करके बताऊंगा। पहले मैंने पंखड़ी दिखा दी बच्चों को, मोटर दिखा दी, कंडेंसर दिखा दिया, तार दिखा दिया, बाद में मैं दिखाऊंगा देखो इन सबको मिलाकर एक पंखा बन गया। पहले मैंने उस चीज़ के पार्ट दिखाए, फिर मैंने वो पूरी चीज़ दिखाई। लेकिन पहले मैंने पूरी चीज़ दिखाई कि देखो ये पंखा, अब बाद में उसके पार्ट में दिखाऊंगा खोल खोल कर, देखो इस पंखे में से एक पंखड़ी निकली, एक मोटर निकली, कंडेंसर निकला, तार निकले। पहले मैंने पूरी चीज़ दिखाई, बाद में उसके छोटे छोटे हिस्से दिखाए। अब ये पार्ट टू होल है। अब आप जैसे चाहें वैसे पढ़ा सकते हैं, अपने कंटेंट को आगे पीछे जैसे लगाना चाहें ऐसे लगा सकते हैं। ये आपकी कहलाती है टीचिंग मैगजीम्स, जो आपका जो कंटेंट है उसे आप कैसे अरेंज करते हैं, आगे पीछे क्या चीज़ पहले बताते हैं, क्या चीज़ बाद में बताते हैं, वो आपका हो जाता है शिक्षण सूत्र, टीचिंग मैक्सिम। उसके बाद आपका आ जाता है स्ट्रेटेजी, व्यू रचना। अब व्यू रचना स्ट्रेटेजी, अगर आप लड़ाई लड़ रहे हैं किसी के साथ तो आप स्ट्रेटेजी बनाते हैं। स्ट्रेटेजी का मतलब हो जाता है पूरी लड़ाई में क्या क्या होने वाला है, उसके हिसाब से आप क्या क्या प्लानिंग करेंगे, सारी प्लानिंग आ जाती है आपके स्ट्रेटेजी में। जब आप पढ़ाने जाएंगे, क्लास में पढ़ाएंगे, उससे पहले आप स्ट्रेटेजी बनाते हैं। मैं पहले इस मेथड का प्रयोग करूंगा, फिर इस मेथड का प्रयोग करूंगा, ये चीज़ मैं लेक्चर मेथड से बताऊंगा, ये चीज़ मैं बच्चों से करवा कर बताऊंगा, ये चीज़ मैं कहानी विधि के द्वारा बताऊंगा। अलग अलग चीज़ के लिए अलग अलग मेथड रख लिए मैंने। दो तीन मैंने टीचिंग टेक्निक सोच ली कि मैं ये टेक्निक का प्रयोग करूंगा, इसके अलावा मैंने और कुछ सोच लिया कि ये शिक्षण सूत्र में आज प्रयोग करूंगा। पूरी पूरी टीचिंग में आप जो भी चीज़ करते हैं उनकी जब प्लानिंग कर रहे होते हैं, आज आधा घंटा मुझे बच्चों को पढ़ाना है और इस आधे घंटे में मैं ये सब काम करूंगा, मैं सब काम आपके व्यू रचना स्ट्रेटेजी में आ जाते हैं। पूरे पीरियड में आप जो भी करते हैं उसकी जब आप बैठकर प्लानिंग कर रहे हैं, उस प्लानिंग को ही आपके टीचिंग स्ट्रेटेजी कहते हैं। A strategy includes many methods. एक स्ट्रेटेजी में काफ़ी सारे मेथड्स होते हैं, टेक्निक्स होती हैं, टैक्टिक्स होती हैं, मैगजीम्स होते हैं। जो भी आप क्लास में करते हैं, काफ़ी सारी चीज़ करते हैं, उन सबको मिलाकर आपका एक स्ट्रेटेजी बनती है। ये चीज़ें थी जो आज कवर करनी थी। लास्ट में आपकी एक लाइन बच जाती है, approach includes many methods, techniques and tactics too. Approach में भी आपके काफ़ी सारे मेथड्स होते हैं। दोबारा रिकैप कर लेते हैं, एक बार रिवाइज सा कर लेते हैं हल्का सा। अगर अप्रोच की बात की जाए, अप्रोच में हम हल्का सा विचार रखते हैं उस चीज़ को करने के बारे में कि इस चीज़ को हम ऐसे करेंगे। जब हम अपना विचार निर्धारित कर देते हैं कि हाँ ठीक है, हम इस चीज़ को ऐसे करेंगे, उसके बाद हम मेथड्स बनाते हैं कि इस अप्रोच में हम ये सारे मेथड लेने वाले हैं। अब उन मेथड्स में कुछ दिक्कत आती है तो हम टेक्निक का प्रयोग करेंगे। इस टेक्निक का प्रयोग कर हम अपनी इस दिक्कत का समाधान निकालेंगे। अब उस टेक्निक को भी अच्छा बनाने के लिए हम टैक्टिक का प्रयोग करेंगे। इस आधार पर हम ये कह सकते हैं अप्रोच में भी, दृष्टिकोण में भी आपके बहुत सारी शिक्षण विधियां, टेक्निक्स एंड टैक्टिक्स, शिक्षण सूत्र, सब कुछ इंक्लूड होते हैं। अब ये चीज़ हो जाती है आपकी जो टीचिंग में आपको करनी होती है, आपके पेपर में भी आती हैं कि वेरी शॉर्ट में आपसे डेफिनेशन पूछ ली जा सकती है या अर्थ बता दीजिए अपने शब्दों में किसी भी एक चीज़ का, शॉर्ट क्वेश्चन के रूप में आपसे डिफरेंस पूछ लिया जा सकता है। ये एक जनरल आइडिया था आपको ये सब बताने के लिए कि इनमें क्या डिफरेंस होता है। अब आगे अप्रोच और टीचिंग मेथड में आपका डिफरेंस इंपॉर्टेंट है, पेपर में आता है, इसको मैं अलग वीडियो में ले लूँगा। टेक्निक एंड टैक्टिक्स इसको अलग वीडियो में ले लेंगे, शिक्षण सूत्र आपके अलग वीडियो में ले लेंगे। इस वीडियो में मैंने सबको हल्का हल्का सा करके आपको बताया है।
जिससे आपको आइडिया हो जाए ये सब होते क्या हैं। I hope in सब में आप डिफरेंस, इनका मतलब अब आप समझ पाए होंगे। वीडियो आपको अच्छी लगी हो आप इसे लाइक कर सकते हैं, अपने फ्रेंड्स के साथ सभी के साथ शेयर कर सकते हैं। कोई डाउट हो आप कमेंट कर दीजिए, मैं वहां पर आपको आपका रिप्लाई दे दूंगा। बीएड की रेगुलर ठीक इसी प्रकार आप डेली क्लासेस लेने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Till then bye bye.